अस्सलाम वालेकुम। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है बर्ड से रिलेटेड और पैरट से रिलेटेड, क्योंकि parrots के अंदर ये प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा कॉमन है। जब हम उनको ट्रेन कर रहे होते हैं या उनको परों को हम काटते नहीं हैं तो क्या होता है, वो फ्लाई करते हैं और किसी भी चीज़ से टकरा कर गिर जाते हैं, जिससे उनकी लेग जो है उसका फ्रैक्चर हो जाता है या फिर कोई भी इंजरी हो जाती है। तो हमने इसकी किस तरह से केयर करनी है। और सम टाइम क्या होता है कि जब हम जब हम कहीं और सम टाइम क्या होता है कि जब हम कहीं जा रहे होते हैं तो रास्ते में भी हमें कोई इंजर्ड बर्ड मिलता है तो उसकी ज़्यादा लेग पे ही प्रॉब्लम होती है। तो हमें किस तरह से उनकी केयर करनी चाहिए, किस तरह से हम उनकी ट्रीटमेंट कर सकते हैं। तो जब आपको इस तरह का कोई भी बर्ड मिलता है तो सबसे पहले तो है आप उसे किसी भी नरम कपड़े में लपेट लें और उसको घर में ले आएँ। और इसके साथ ही आपने क्या करना है कि उसको आपने केज में नहीं रखना, क्योंकि केज के अंदर जो है पर्चीज़ लगी होती हैं तो बर्ड जो होता है वो कोशिश करता है ऊपर बैठने की, क्योंकि बर्ड जो है वो ज़्यादा ऊपर बैठना ही पसंद करता है पर्चीज़ के। तो आपने उसको किसी भी सॉफ्ट जगह पर रखना है या फिर पर्चीज़ को केज से निकाल के उसके अंदर कोई नरम सा कपड़ा बिछा दें और उसके अंदर अपने बर्ड को रखें। और इसके साथ ही आपने क्या करना है, अगर तो उसको वहाँ पे कोई ज़ख़म है, मतलब लेग पे आपको कोई ज़ख़म नज़र आ रहा है, तो आपने उसको उस एरिया पे बैंडेज नहीं करनी, क्योंकि ज़ख़म जो है वो इससे ज़्यादा ख़राब हो जाता है। अगर आपको बैंडेज करने की ज़रूरत पड़ रही है कि उसको इंजरी भी हुई है और उसको ज़ख़म भी हुआ है, मतलब उसकी लेग भी फ्रैक्चर हुई है और वहाँ पे उसको ज़ख़म भी नज़र आ रहा है, तो आपने उधर होल रख देना है ताकि हम उस होल के ज़रिए से उसको वहाँ पे मेडिसिन लगाते रहें और उसकी जो टांग है वो भी जुड़ जाए। और अगर आप देखते हैं कि उसका पाँव जो है वो बिल्कुल मतलब ऐसे लटक गया है या एक साइड पे ऐसे करके लटक गया है, तो मतलब ये है कि आपके पैरट की या बर्ड की जो लेग है वो फ्रैक्चर हो चुकी है। और अगर जो है उसका पाँव बिल्कुल सीधा और जस्ट वो ना थोड़ा बहुत उसको ऊपर कर रहा है, मतलब पेन हो रही है उसको, आप जैसे फील करें कि उसको पेन हो रही है, तो इसका मतलब ये है कि जस्ट उसको थोड़ी सी इंटरनल इंजरी हुई है और उसका पाँव जो है वो फ्रैक्चर नहीं हुआ। और इसके अलावा आप एक्सरे भी करवा सकते हैं। एक्सरे में आपको ज़्यादा अच्छे से पता लग जाता है कि कहाँ पे फ्रैक्चर हुआ है और उसका ज़्यादा अच्छे से ट्रीटमेंट भी हो जाता है। और अगर आप देखते हैं कि उसका पाँव जो है वो टेढ़ा हो गया, मतलब फ्रैक्चर हो गया, तो आपने उसके पाँव को बिल्कुल ऐसे सीधा रखना है जैसे नॉर्मल बर्ड का पाँव होता है। और उसको जो है वहाँ पे जहाँ पे आपको लगता है फ्रैक्चर हुआ वहाँ पे आपने अच्छे से बैंडेज कर देनी है। आपने बैंडेज किस तरह से करनी है, आपने मैचस्टिक्स लेनी है, माचिस की तीलियाँ लेनी हैं या कोई भी स्टिक ले लें, उसको बारीक बारीक पीसेस में काट लें। ये मेरे पास एक स्टिक है, इसको मतलब हमने इतना काटना है कि उसके पाँव पे ना लगे स्टिक, और इतनी इतनी छोटी छोटी हमने स्टिक्स काट लेनी है। इसको हमने जो है वो जो हमने नीटो लेनी है, जो हमने टेप लेनी है उसके ऊपर चिपका लेनी है सारी, और उसके बाद हमने उसके ऊपर थोड़ी सी कॉटन रखनी है। इससे पहले भी मेरी एक बैंडेज की वीडियो है जो कि मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, आप देख सकते हैं।
और उसके ऊपर हमने कॉटन इसलिए रखनी है ताकि जो ये स्टिक्स हैं डायरेक्ट पैरेट की लेग को ना लगे, इससे भी प्रॉब्लम हो सकती है पैरेट को। तो इसके ऊपर हमने थोड़ी सी कॉटन रख देनी है और कॉटन के ऊपर आप थोड़ी सी या टांग के ऊपर आप थोड़ी सी आयोडेक्स लगा दें। आयोडेक्स नहीं है तो आप हल्दी और तेल जो है उसको गर्म करके वो भी लगा सकते हैं और इससे आपने बैंडेज को उसके पाँव पे लपेट देना है। और जब आप अपने पैरेट की बैंडेज कर लेते हैं उसके बाद आपने उसको neck collar ज़रूर पहनाना है, जो कि बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर आप इस तरह नहीं करते तो वो अपनी बैंडेज को उतारने की कोशिश करता है, जिससे उसको पेन भी होती है और उसका जो फ्रैक्चर होता है वो जल्दी से रिकवर नहीं होता। तो कॉलर जो है वो आप घर पे ख़ुद भी बना सकते हैं, किसी भी पेट शॉप से भी ख़रीद सकते हैं। आपने किस तरह से बनाना है इसकी डिटेल वीडियो है जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप देख सकते हैं। और इसके अलावा मेरे ख़ुद पैरेट का फ्रैक्चर हो गया था जिसकी मैंने बहुत ज़्यादा केयर की। ऑलमोस्ट मैंने ट्वेंटी से ट्वेंटी फाइव डेज़ उसकी केयर की दिन रात, और मेरा पैरेट बिल्कुल ठीक हो गया। और इसकी भी मैंने वीडियो लगाई थी कि मैंने उसकी क्या ट्रीटमेंट की है और किस तरह से केयर की है, वो भी आप देख सकते हैं। और इसके साथ ही अपने अपने पैरेट को पेन किलर रोज़ाना ज़रूर देनी है। इसमें आप पैनाडोल का सिरप जो है वो इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके अलावा और भी बहुत से पेन किलर्स आते हैं जो कि आप इस्तेमाल कर सकते हैं। और इसके साथ आपने कैल्शियम पी जो है वो ज़रूर देना है, इससे जो है बोन जल्दी ही रिकवर हो जाती है। कैल्शियम पी जो है ये बहुत ज़्यादा अच्छा है। और इसके बाद जो है जब आपका पैरेट जो है काफ़ी हद तक रिकवर कर जाता है और आप उसकी बैंडेज उतार देते हैं तो आपको उसको पैनाडोल भी नहीं देना और जो बाकी मेडिसिन दे रहे हैं वो नहीं देनी। जस्ट आपने उसको जो है लीवर टॉनिक देना है। लीवर टॉनिक में आप जेटी पास सिरप दे सकते हैं, काफ़ी अच्छा है। ये मैंने ख़ुद भी इस्तेमाल किया अपने बर्ड्स के लिए, इसका रिज़ल्ट मुझे काफ़ी अच्छा मिला। और अगर आपके पैरेट के जो लेग है उसका फ्रैक्चर नहीं हुआ, जस्ट थोड़ी बहुत इंजरी है, जस्ट वो पाँव थोड़ा ऊपर करता है, उसे चलने में मुश्किल होती है, तो आपने क्या करना है, आपने दो से तीन दिन जो है उसको वहाँ पे हल्दी और तेल जो है वो गर्म करके लगाना है या फिर आयोडेक्स लगानी है। और इसके साथ आपने उसको पेन किलर देना है ताकि उसको पेन कम से कम हो और इससे जो है पैरेट जो होता है वो दो से तीन दिन में रिकवर कर जाता है। मैं उम्मीद करती हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी और आपको काफ़ी हद तक समझ भी आ गई होगी किस तरह से आप अपने पैरेट की केयर कर सकते हैं अगर उसका कोई भी लेग का प्रॉब्लम हो जाता है। Thanks for watching. अल्लाह हाफिज़।